Hello friends, welcome to Cine Guruji channel. और आज मैं आपके लिए 2015 में आई Tom Cruise and Rebecca Ferguson star एक Hollywood movie Mission Impossible Rogue Nation का बिहाइंड the scenes video लेकर के आया हूं। क्रिस्टोफर मैक्वेरी जी के डायरेक्शन में बनी इस मूवी का बजट था 150 मिलियन डॉलर का। वहीं इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हुआ था 688.9 मिलियन डॉलर का और इसकी अब तक की IMDb rating है 7.4 आउट ऑफ 10। फिल्म की शुरुआत में ही इसका पहला और खतरनाक वाला सीक्वेंस देखने को मिलता है, जिसमें ईथन हंट यानी कि टॉम क्रूज को एक एयरबस से लटकते हुए दिखाया गया है। एक्चुअली जब बेंजी एक बायो वेपन से भरे प्लेन को हैक करने की कोशिश कर रहे होते हैं लेकिन वो नाकाम हो जाते हैं, तभी ईथन हंट आकर उस प्लेन के पंखों पर जंप करते हैं और उस प्लेन के दरवाजे को पकड़कर लटकने लग जाते हैं। तो उस सीन को रियल में शूट किया गया था, जहां पर सेफ्टी हार्नेस उनकी बॉडी से अच्छे से बांधी गई थी। वैसे इस सीक्वेंस को शूट करने के लिए A400M Atlas नामक एक एयरबस को यूज किया गया है और इसे इंग्लैंड के Royal Air Force Wittering Cambridgeshire में शूट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉडी हार्नेस को इनकी बॉडी पर काफी अच्छे से बांधा गया था। इवन शूटिंग के टाइम पर जो कोर टीम थी वो भी उसी एयरबस में बैठी थी। साथ ही टीम पूरी तरह से इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए भी रेडी थी। अगर किसी भी तरह की कोई समस्या होती तो टॉम क्रूज को केवल ब्रेक बोलना था और इनको प्लेन के अंदर ले लिया जाता था। वैसे एक बात मैं आपको बता दूं, इस सीक्वेंस को शूट करने के लिए अथॉरिटीज की तरफ से इनको 48 घंटे का टाइम दिया गया था, जिसमें इन्होंने टोटल 8 टेक्स लिए थे, यानी कि प्लेन को 8 बार टेक ऑफ करके लैंड कराया गया था और इसको लगभग 5000 फीट की हाइट तक उड़ाया गया था। वैसे प्लेन के फ्लाई करते समय फैन की वजह से विंड फ्लो पीछे की तरफ बहुत ही तेज होता है और इस फ्लो से आने वाले धूल कणों का इंपैक्ट काफी ज्यादा होता है, जिससे इनकी आंखों को बचाने के लिए प्रोटेक्टिंग लेंस लगाए गए थे। साथ ही एक बात और, जब प्लेन फ्लाई करते हैं तो उसके इंजन काफी ज्यादा हीट प्रोड्यूस करते हैं और कभी कभी बर्निंग स्ट्राइक्स भी होती हैं, तो बर्निंग स्ट्राइक्स कतई खतरनाक वाला डैमेज करती हैं। यहाँ पर आप ये देख भी सकते हो। तो इससे आप समझ सकते हो ये सीक्वेंस कितना ज्यादा रिस्की था और इसे किसी स्टंट डबल ने नहीं बल्कि खुद टॉम क्रूज ने ही परफॉर्म किया है। वैसे मिशन इम्पॉसिबल फॉलआउट में भी एक प्लेन से जंप करने वाला सीन है और एक हेलीकॉप्टर से लटकती रोप को पकड़कर ऊपर चढ़ने वाला सीन है, तो वो सीक्वेंस भी बहुत ही खतरनाक है और उन्हें भी टॉम क्रूज जी ने परफॉर्म किया है। अगर आप वो BTS video देखना चाहते हो, वह वीडियो मैं अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर चुका हूं और इन स्क्रीन में भी लगा दूंगा, तो वहां से आप आराम से देख सकते हो। इस मूवी का दूसरा जबरदस्त सीक्वेंस तब देखने को मिलता है जब ईथन हंट यानी कि टॉम क्रूज और एल्सा यानी कि रेबेका फर्ग्यूसन दोनों ही एक हाई सिक्योरिटी फैसिलिटी में बेंजी की आईडी डालने के लिए जाते हैं ताकि बेंजी आराम से डेटा कॉपी कर सके। और इस अंडर वाटर सीक्वेंस को यूनाइटेड किंगडम के लीफ्सडेन स्टूडियो में शूट किया गया है, जहां 40 फीट लंबा एक वाटर टैंक बनाया गया था। इस वाटर टैंक में ही एक पूरी रिग बनाकर लगाई गई थी, जिसमें इनको आईडी चेंज करते हुए दिखाया गया है। और इस वाटर टैंक को पानी से पूरी तरह से भरने के बाद में सीन्स को कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता था।
वैसे इस पूरे सीक्वेंस का प्री विजुअलाइजेशन भी किया गया था क्योंकि सीन्स काफी कॉम्प्लेक्स थे और प्री विजुअलाइजेशन से ये पहले से ही पता रहता था सीन्स को किस तरह से शूट किया जाना है। खैर आईडी चेंज करते समय एक ऑब्जेक्ट से टकराने की वजह से दोनों ही आईडी नीचे गिर जाती हैं और ये आईडी को उठाने के लिए जाते हैं तो यह उसी का बीटीएस सीन है। वैसे पानी के अंदर शूट करना काफी टफ था। पहले तो सांस रोको, उसके बाद में अपनी पोजीशन पर जाओ और बबल्स के क्लियर होने का इंतजार करो, फिर कैमरा रोल होने का वेट करो और एक्शन होते ही अपना टेक कंप्लीट करो। लेकिन टॉम क्रूज जी ने यहाँ पर बहुत ही जबरदस्त परफॉर्म किया है और मूवी में भी इन सीन्स को बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। फाइनली ईथन हंट यानी कि टॉम क्रूज आईडी चेंज करके वहां पर बेंजी की आईडी लगा देते हैं और एग्जिट पॉइंट पर पहुंचते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए एग्जिट गेट खोलते समय का प्रीविजुअलाइजेशन, रियल शूटिंग और फाइनल सीन। खैर एग्जिट गेट खोलते समय ऑक्सीजन खत्म होने की वजह से जब ईथन हंट अनकॉन्शियस हो जाते हैं तभी एल्सा यानी कि रेबेका फर्ग्यूसन पानी में जंप करती हैं ईथन हंट को बचाने के लिए। वैसे अंडर वाटर शूटिंग के बारे में इनका केवल यही कहना था कि अगर टॉम कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं।
When Tom does something, I can do it. That's my motivation.
खैर एल्सा ईथन हंट को बचाकर पानी के बाहर ले आती हैं और आपने देखा इस सीक्वेंस को किस तरह से शूट किया गया है। वैसे इस सीक्वेंस की शूटिंग के टाइम पर दोनों ही लोगों को लंबे समय तक सांस रोककर रखना पड़ता था, जिसके लिए free diving expert Chris Craig ji ने इनको ट्रेनिंग दी थी और विकिपीडिया की माने तो ट्रेनिंग के बाद टॉम क्रूज 6 मिनट तक सांस रोकने में सफल हुए थे। जब एल्सा बेंजी से ड्राइव लेकर भाग निकलती है तब बेंजी और ईथन दोनों ही एल्सा का पीछा करते हैं। तभी एक जबरदस्त चेजिंग सीक्वेंस देखने को मिलता है। इसी सीक्वेंस में ईथन को सीढ़ियों पर अपनी BMW चलाते हुए दिखाया गया है। हालांकि शूटिंग के टाइम पर यहाँ पर रैंप लगाया गया था जिसे डिजिटली रिमूव करके मूवी में यहाँ पर सीढ़ियाँ दिखाई गई हैं। यह बीटीएस सीन उस समय का है जब बेंजी और ईथन दोनों ही अपनी कार लेकर एक गली से बाहर निकलते हैं एंड इनकी मुलाकात होती है लूथर और ब्रेंड से, जो इनकी मदद करने के लिए इन्हें ढूंढते हुए कासाब्लांका मोरक्को पहुंचे थे। वैसे इस चेजिंग सीक्वेंस के लिए BMW की M3 car के साथ साथ कई सारी BMW की S1000RR bikes को यूज किया गया था और मूवी में एल्सा का पीछा करते समय इनको खतरनाक तरीके से ड्रिफ्ट मारते हुए दिखाया गया है, तो उन सीन्स को कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया गया था। खैर इस सीक्वेंस की लास्ट में जब कुछ लोग इन पर फायरिंग करने लगते हैं तो उनसे बचने के लिए ये अपनी कार को रिवर्स में चलाते हुए काफी ऊंचाई से ले जाकर जंप करा देते हैं। वैसे इस सीक्वेंस में जब भी आप बेंजी और ईथन को कार के अंदर देख रहे होते हो तब असल में 3 कैमरों के सेटअप की मदद से इनको देख रहे होते हो जो कि कार के ऊपर माउंट किए गए थे और ये सेटअप काफी हैवी था, जिस वजह से कार को संभालना भी थोड़ा मुश्किल होता था। खैर अपनी कार बेकार होने के बाद ईथन हंट वहीं पड़ी एक बाइक से एल्सा का पीछा करना शुरू कर देते हैं। तब एल्सा और ईथन के बीच में एक जबरदस्त बाइक चेजिंग सीक्वेंस देखने को मिलता है। इस चेजिंग सीक्वेंस में एल्सा यानी कि रेबेका फर्ग्यूसन और ईथन हंट यानी कि टॉम क्रूज दोनों को ही BMW S1000RR bikes को चलाते हुए दिखाया गया है।
और इस सीक्वेंस को मोरक्को के रबात शहर में मराकस हाईवे पर शूट किया गया है, जहां पर शूटिंग के लिए हाईवे को 14 दिन तक बंद रखा गया था। इस बाइक चेजिंग सीक्वेंस के लास्ट में ऐसा दिखाया गया है, एल्सा अचानक से ईथन की बाइक के सामने आती, जिस वजह से इनकी बाइक क्रैश होती है। तो उस सीन को शूट करने के लिए बाइक को पहले अलग से क्रैश करवाया गया और फिर इन्होंने ऐसे एक्टिंग करी जैसे ये बाइक क्रैश के साथ ही नीचे गिरे हों। खैर, ईथन की बाइक क्रैश होने के बाद एल्सा अपनी बाइक पर बैठकर इनकी आंखों के सामने से निकल जाती है और ये बस उसे देखते ही रह जाते हैं। वैसे इस पूरे सीक्वेंस के लिए टॉम क्रूज ने पहले से ही कार ड्रिफ्टिंग और बाइक रेसिंग के लिए काफी तगड़ी प्रैक्टिस करी थी। यह बीटीएस सीन उस समय का है जब ईथन, बेंजी, लूथर और ब्रैंडे चारों ही मिलकर के एल्सा को ढूंढ लेते हैं और उसे मिलने जाते हैं, लेकिन यहीं पर सोलोमन लेन के लोग बेंजी को किडनैप कर लेते हैं। मूवी की लास्ट में बेंजी की बॉडी पर एक बॉम्ब देखने को मिलता है, जिसे ईथन खुद को सौंपने के बदले लेन से डीएक्टिवेट करवाता है और खुद भी वहां से एल्सा के साथ में बच निकलता है। फिर लेन को उसी तरह से गैस के चैम्बर में बंद करता है जैसे सोलोमन लेन ने ईथन को मूवी की शुरुआत में बंद किया था। I hope आपको मिशन इम्पॉसिबल रॉक नेशन का यह बिहाइंड the scenes video पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर से कर देना। अगर कुछ भी बताना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बताओ। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल भी कर लो। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट बीटीएस वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thanks for watching.